A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से एक अपडेट आया है assistant professor की नियुक्तियों को लेकर। दोस्तों आज का ये अपडेट है और अभी थोड़ी देर पहले ही इसको पब्लिश किया गया है ऑफिशियल website पे। दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो भी छात्र assistant professor के लिए आवेदन किए थे, जी हाँ दोस्तों, इक्यावन दो हज़ार बीस का एडवर्टाइजमेंट संख्या है, पिछले साल ये vacancy निकाली गई थी जिसके बारे में आपको मैंने अपडेट भी किया था। तो आप में से बहुत ऐसे छात्र हैं जिन्होंने आवेदन किया था यहाँ पे, लेकिन आपके साथ यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो सकती है अगर इस वीडियो को आप लोग अंत तक नहीं देख रहे हैं तो। जी हाँ, ये एक परफॉर्मा दिया गया है, साथ में एक लिस्ट जारी किया गया है, करीब दो सौ चौहत्तर छात्रों का ये लिस्ट है। मैं आपको सारा डिटेल ऑफिशियल website पर ले जाकर दिखलाना चाहूंगा। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और सपोर्ट कीजिए। जी हाँ, सपोर्ट कीजिए ताकि हम आप तक इन सभी अपडेट को लेकर आ सके। चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों, लेकर चलते हैं आपको यहाँ पे इसकी पूरी अपडेट पे। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को बता दें कि आप हैं BPSC की ऑफिशियल website पे, चेक कर सकते हैं यहाँ से। ये है BPSC का ऑफिशियल website का लिंक है दोस्तों, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे दोस्तों 23 सितंबर को यहाँ पे एक notification जारी किया गया है assistant professor को लेकर रिगार्डिंग the mechanical engineer, और ये vacancy निकाली गई थी फॉर the government colleges के लिए। यह जितने भी इंजीनियरिंग कॉलेज में यहाँ पे assistant professor की नियुक्तियां थी उसके लिए अपडेट निकाला गया था। vacancy संख्या है दोस्तों इक्यावन दो हज़ार बीस की, जिसको कि आप लोगों ने आवेदन भी किया था। एक लिस्ट जारी कर दिया गया है यहाँ पे दोस्तों, जिन छात्रों का हार्ड कॉपी यानी कि जो अभी आपने डॉक्यूमेंट्स भेजे थे उनका हार्ड कॉपी ही रिसीव नहीं हो पाया है, तो उनका लिस्ट जारी किया गया। चूंकि आप लोगों ने पहले रजिस्ट्रेशन किया होगा और वो रजिस्ट्रेशन वहां पे दिख रहा होगा, तो उस रजिस्ट्रेशन में बहुत ऐसे नाम होंगे जो कि आपने फॉर्म दोबारा भर दिया होगा, तो हो सकता है कि उस लिस्ट में नाम हो। अगर आपका इस चीज को लेकर चेक करना है तो आपको आयोग जाना पड़ेगा, और नहीं तो मान लें आपने एक ही बार फॉर्म भरा है और इस लिस्ट में आपका नाम है, तो आपको फिर से अपने सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे संलग्न करके भेजने होंगे। ये आपको मैं पहले यहाँ पे notification दिखलाना चाहता हूँ। इस notification में क्या अपडेट किया गया है यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। देखिए, ये देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग की तरफ से आप सभी को अभियंत्रण महाविद्यालय सहायक प्रधानाध्यापक की vacancy निकाली गई इक्यावन दो हज़ार बीस की, जिसमें कि कंडिका नौ और एक और दो में है ना, कंडिका नौ के एक और दो में सब डिटेल दिया गया था कि क्या क्या चीजें आपको हार्ड कॉपी भेजनी है। ठीक है, अब उम्मीदवारों ने आप लोगों ने भेजा भी होगा यहाँ पे। ठीक है, अब यहाँ पे जो उन छात्रों का हार्ड कॉपी नहीं पहुंच पाया है, वो अप्राप्त है यहाँ पे, उनको यहाँ पे एक लिस्ट दिया गया है। मैं वो लिस्ट पहले आपको दिखला दूं। ये वो लिस्ट है, देखिए ये टोटल दो सौ चौहत्तर लोगों का कंप्लीट लिस्ट है यहाँ पे। ठीक है, यहाँ से चेक कर सकते हैं उनका डेट ऑफ बर्थ के साथ और ये आपके रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ। यहाँ से आप आगे सारी चीजें चेक कर सकते हैं। मैं आपको थोड़ा सा इसको ऊपर करके दिखला देना चाहता हूँ। ये आपका जो डिटेल है आपका, देखिए तेईस सितंबर का अपडेट है रिगार्डिंग the इक्यावन दो हज़ार बीस के notification को लेकर। assistant professor की vacancy है, मैकेनिकल इंजीनियर की vacancy है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि गवर्नमेंट ऑफ इंजीनियरिंग कॉलेज का ये अपडेट है जिसके लिए कि आपसे यहाँ पे आवेदन मांगे गए थे। आप सभी का यहाँ पे हार्ड कॉपी रिसीव नहीं हुआ है रिगार्डिंग the BPSC, ठीक है, इस vacancy को लेकर इक्यावन दो हज़ार बीस को लेकर। ओके दोस्तों, अब मैं आपको सीधे लिए चलता हूं इसकी अपडेट पे।
यहाँ पे आपको बताया गया है कि अगर आप लोगों का यहाँ पे अपडेट नहीं है डॉक्यूमेंट्स तो आपको 5 अक्टूबर तक डेट सुनिश्चित करने को बोला गया है कि आपको 5 अक्टूबर से पहले अपने सारे डॉक्यूमेंट्स का एक बार फिर से एक लिफाफे में अपडेट करके आप भेजना होगा आयोग को। आप सीधे आयोग जाके भी जमा कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे बोला गया है साफ साफ कि आपको क्या करना है कि जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो सुनिश्चित करेंगे और आवेदक जो है आश्वस्त हो ले कि निर्धारित प्रारूप के साथ संलग्न जितने भी साक्ष्य छाया प्रति है यहाँ पे उनके, और साथ में साक्ष्य के आधार पर जितने भी सही चीज़ें जो भी प्रमाण पत्र आपने दिए हैं वहाँ पे हार्ड कॉपी के तौर पे वो सही सही हैं। और आपको क्या करना है दोस्तों, इन सभी का हार्ड कॉपी कार्यालय में अभी तक अप्राप्त है तो सूची के अनुसार जिन छात्रों का नाम है उन छात्रों को यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप अपने हार्ड कॉपी को भेजिए पाँच अक्टूबर से पहले। और दोस्तों यहाँ पे इसी सभी डॉक्यूमेंट्स को इस ईमेल आईडी पर मेल भी करना है, ठीक है। आपको बता दें कि जो भी छात्र अगर उन्हें लगता है ऐसा कि आयोग के द्वारा निर्धारित तिथि या हार्ड कॉपी प्रेषित किया है उन्होंने और अपनी आपत्ति साक्ष्य करना है उनको यहाँ पे, तो संलग्न कीजिए अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को और निबंधित डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से अथवा आयोग के ईमेल आईडी पर यहाँ पर भी आपको सुनिश्चित करना होगा भेजकर। तो ये सारा काम आपको कर लेना होगा कब से, पाँच अक्टूबर से पहले दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे देखिए पाँच अक्टूबर का डेट भी दिया गया है। ओके, अब मैं आपको यहाँ पे वो परफॉर्मा दिखला देना चाहता हूँ, यहाँ से चेक कीजिएगा। ये जो है ना ये परफॉर्मा है, proforma to be filled the submitted by the candidate, ठीक है। तो यहाँ से क्लिक कीजिएगा इसको और ये आपके सामने पेज डाउनलोड हो जाएगा। और यहाँ पे क्या करना है, आपको विज्ञापन संख्या दिया हुआ है, पोस्ट नेम आपको दिया गया है, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है आपको यहाँ पे, ओके। और यहाँ पे उम्मीदवार का नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ अपना, फादर्स नेम अपना डालना है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे साक्ष्य निबंधित डाक स्पीड भेजने के संबंधित सारे ब्यौरे देने हैं, जिस जिसके जरिए आप स्पीड पोस्ट कर रहे हैं उसका नाम, फिर डाक स्पीड पोस्ट आयोग में भेजने की तिथि कब भेज रहे हैं, निबंधित डाक स्पीड पोस्ट डाकघर के भेजा गया का पता बताइएगा, यहाँ पे आपको अपडेट करना है। और साथ में आपको यहाँ पे दोस्तों स्पीड पोस्ट वाला नंबर भी डाल देना है। तो ये सारे जो हैं जो कि आपका कॉन्सिगेंटमेंट नंबर होता है, तो इसको आप लोग यहाँ पे डाल के जब भेजेंगे, उम्मीदवार का यहाँ पे हस्ताक्षर भी मांगा गया है तो अपना हस्ताक्षर दे दीजिएगा और सारे डॉक्यूमेंट्स को अटैच कर लीजिएगा, एक लिफाफे में पैक कीजिएगा और स्पीड पोस्ट कर लीजिएगा। ये आपको डिटेल दिया गया है यहाँ से BPSC की तरफ से दोस्तों करने के लिए, ठीक है। तो हमने अपनी तरफ से आपको ये सारा अपडेट दे दिया अपने चैनल के माध्यम से। आपको क्या करना है, इसके लिए आवेदन कर लेना है और आपत्ति कर देना है, ठीक है। अगर आपको इस लिस्ट में नाम है तो पहले नाम चेक कर लीजिएगा भाई, नाम, रोल नंबर, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ के साथ मिला के चेक कर लीजिएगा, ओके। तो इस वीडियो के माध्यम से इतना ही, हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का दोस्तों ध्यान रखिएगा। और जो भी आपको डाउट है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आप बिहार BPSC या सीडीपीओ या फिर बिहार दरोगा की तैयारी करते हैं तो आप हमारा चैनल YT Education भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पे वो सारे अपडेट आपको अप टू डेट किए जा रहे हैं जो कि हम लोग तैयारी में लगे हुए प्रैक्टिस सीट वगैरह करा रहे हैं। आप हमारे एप्लीकेशन पे ज्वाइन कर सकते हैं YT Education के एप्लीकेशन डाउनलोड करके। साथ ही साथ वहाँ पे आपको पीडीएफ मिलेगा, उन पीडीएफ को पढ़िए अच्छे से, उसका टेस्ट दीजिए वहाँ पे खुद से। और यहाँ पे हर दिन आठ बजे शाम को मॉक टेस्ट होता है, उस मॉक टेस्ट को अटेंड करिए YT Education के चैनल पे। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। धन्यवाद।